नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। भारत सरकार ने गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर इस साल दो महत्वपूर्ण बदलाव किए हैं। दरअसल गणतंत्र दिवस के मौके पर ही समारोह में अब हर साल 24 जनवरी के बजाय 23 जनवरी से ही शुरू होगा और 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती होती है। और इसके अलावा अब इस समारोह को आज से 30 जनवरी तक आयोजित किया जाएगा और जिसमें कि मुख्य समारोह 26 जनवरी को शुरू होगा। वहीं कार्यक्रम में होने वाला फ्लाई पास्ट 10 बजे के स्थान पर ही साढ़े दस बजे शुरू किया जाएगा। परेड के समय में बदलाव की मुख्य वजह विजिबिलिटी की सुधार बताई जा रही है। और आपको बता दें कि समारोह 23 जनवरी यानी कि आज से नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर ही शुरू किया जाएगा। इसका समापन 30 जनवरी को ही शहीद दिवस के उपलक्ष्य में ही होगा और राष्ट्रीय राजधानी राजपथ पर भी गणतंत्र दिवस समारोह में करीब 1000 ड्रोन और 75 सैन्य विमान और 12 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों और 9 मंत्रालयों की झांकियां शामिल होंगी। और इसके अलावा गणतंत्र दिवस परेड में ही आने वाले दर्शकों की संख्या में काफी कमी आई है। और पिछले साल जब पहली कोविड नाइन्टीन लहर का कम हो रही थी और तब लगभग 25,000 विजिटर्स की अनुमति दी गई थी और इस साल भी संख्या में 5000 से 8000 के बीच काफी कमी की गई है। और आपको बता दें कि अभी भी काम किया जा रहा है क्योंकि कोविड नाइन्टीन मामलों में काफी वृद्धि हुई है। दिल्ली में आज तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड की ही फुल ड्रेस रिहर्सल है और इस दौरान ही गणमान्य व्यक्तियों के ही अलावा पूरी परेड ठीक वैसे ही दिखाई पड़ेगी जैसे 26 जनवरी को होगी। सेना की मार्चिंग टुकड़ियों से लेकर ही टैंक, तोप और बैंड तक का हिस्सा लेंगे और इसके साथ ही वायुसेना का फ्लाई पास्ट भी होगा। देश में जानलेवा कोरोना वायरस महामारी के मामले कल की तुलना में ही आज घटे हैं। देश में पिछले 24 घंटों में ही कोरोना वायरस के ही तीन लाख तैंतीस हजार पाँच सौ तैंतीस नए केस सामने आए हैं और 525 लोगों की मौत हो गई है। आपको बता दें कि देश में ही दैनिक पॉजिटिविटी रेट अब सत्रह दशमलव अठहत्तर फीसदी है। वहीं बड़ी बात यह है कि देश में ही आजकल से ही चार हजार एक सौ इकहत्तर कम मामले आए हैं और कल कोरोना वायरस के ही तीन लाख सैंतीस हजार सात सौ चार मामले सामने आए थे। और आपको बता दें कि इसको लेकर भी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक देश में ही अब एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर इक्कीस लाख कई ज्यादा बढ़ चुकी है और इससे ज्यादा ही आपको बता दें कि इस महामारी से ही जान गंवाने वालों की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है। आंकड़ों के मुताबिक कल दो लाख उनचास हजार एक सौ अड़सठ लोग ठीक हुए हैं, जिसके बाद अभी तक तीन करोड़ पैंसठ लाख साठ हजार छह सौ पचास लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं।
दो दिन से आसमान में मंडरा रहे बादल शनिवार दोपहर बाद मसूरी पर मेहरबान हुए। मसूरी, धनौल्टी समेत आसपास के इलाकों में ही जोरदार हिमपात हुआ। हालांकि मसूरी बाजार में ही बेहद हल्की बर्फबारी हुई, लेकिन चोटियों पर बर्फ की सफेद चादर बिछ गई और इस बीच ही पर्यटकों ने भी हिमपात का जमकर लुत्फ उठाया। और धनौल्टी मार्ग पर ही अचानक यातायात का दबाव बढ़ने के कारण देर शाम तक काफी जाम लगा रहा। मैदानों में भी शनिवार सुबह से ही बारिश और पहाड़ों में हिमपात का सिलसिला शुरू हुआ और दोपहर तक बाद भी मसूरी और आसपास के ही क्षेत्रों में हल्की बूंदाबांदी से ही बीच बर्फ की फाहें भी गिरने लगी और माल रोड, पिक्चर और पैलेस पर भी काफी हल्की बर्फबारी हुई है। आपको बता दें कि वहीं लाल टिब्बा, चार दुकान और हाथी पांव, जॉर्ज और एवरेस्ट कंपनी बाग और आपको बता दें कि विनोग हिल में भी अच्छी बर्फबारी हुई है। इसके अलावा मसूरी में ही कुछ दूरी पर मौजूद बुराखंडा, डोनाल्टी और बटवाल धार, कद्दूखाल और सुरकंडा, कड़ाताल और नाग टिब्बा में भी करीब आधा फीट हिमपात हुआ है।